टीम इंडिया के कप्तान विराट को हुली दक्षिन अफ्री की दोरे से स्वदेश लौट चुके हैं और पतनी अनुष्का शर्मा इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म परी के प्रमोशन में भी जी हैं खबरों की माने तो विराट और अनुष्का मुंबाई में अपने नए घर में क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे हैं दिसम्बर में शादी के बाद से ही दोनों का शेड्यूल काफी बिजी रहा है विराट अनुष्का की ये शादी के बाद पहली होली होगी लेकिन ये काफी डरावनी हो सकती है दरसल अनुष्का की आने वाली फिल्म पर ये एक होरार फिल्म है फिल्म दो मार्च च्छी आनी की होली के मुके पर रिलीज हो रही है विराट खुद भी इस फिल्म को लेकर काफी excited है फिल्म कَ जब trailer release हुआ था तो विराट ने इसे share करते हुए लिखा था मैं इस फिल्म का बेसबरी से इंतिजार कर रहा हूँ साफ है कि विराट खुद भी इस फिल्म का बेसबरी से इंतिजार कर रहे है ऐसे में होली के एक दिन पहले दोनों स्पेशल स्क्रीनिंग में ये फिल्म देख सकते हैं खबरों की माने तो विराट अनुषका ने मुंबई के वरली में नया घर लिया है और शादी के बाद वो इसी घर में शिफ्ट हो गए है विराट ने श्रीलंका में होने वाली ट्राई सीरीच से आराम मांगा था और बी सी सी आई ने उन्हें इस सीरीच से आराम दे दिया है वहीं अनुषका भी फिल्म के प्रमोशन से होली के बाद फ्री हो जाएंगी ऐसे में माना जा रहा है कि दोनों छुट्टियां मनाने कहीं बाहर जाएंगे विराट अब सीधे इंडियन प्रीमियर लीग आईपी एल के 11 वे सीजन में रॉयल चालेंजर्स बेंगलोर की कमान संभालते नजर आएंगे इसका मतलब उनके पास अपरेल तक की छुट्टी है